दोस्तों, अमारी सीरी चल रही है जिम कॉर्बिट की बुक दाउमनी बस और इसकी स्टोरी चल रही है दा तल्ला देस मैनीटर कहानी के पिछले पार्ट्स प्लेजिस में हैं, आगे की कहानी कंटिन्यू करते हैं अब एक घोराल और लंगूर कॉल कर रहा था, जिम कॉर्बिट बोलते हैं कि घोराल तो कभी-कभी इनसानों को देखके भी कॉल करता है, लेकिन लंगूर इनसानों को देखके अलाम कॉल नहीं करता, वो तो तब ही करता है जब टाइगर या लैपर्ड हो अब कॉर्बिट बोलते हैं इस बात की संभावना थी कि टाइगर अपने शेकार के आसपास ही रहा हो, लेकिन जब इतने सारे लोगों की पार्टी आई, तो फिर वो ऐसी जगे पे चला गया हो, जहां से वो देखाई ना दे अब पहले घोराल की कॉल, उसके बाद लंगूर की कॉल, मैं घटना का मनी मन में चित्रन कर रहा था और सोच रहा था किस स्टेप के बाद क्या हुआ होगा, पटवारी खाना खा रहा था जब मैं उसके पास पहुँचा, अब पटवारी ने भी मुझे जोईन कर लिया था, अब मैंने पटवारी से पूछा कि मैंने बेन से कहा था कि मुझे दो भैसे चाहिए, उनका क्या हुआ, पटवारी ने कहा कि उन भैसों के साथ वो चमपावत से चला था, और उन्हें तल्ला कोट के पास दस मील की दूरी पर एक गाउ में छोड़ दिया, क्योंकि वहाँ प वहाँ पर मैं इटर से निपटने के लिए कोई शिकारी था नहीं, तो बच्चे की बॉड़ी को उठा लिया गया है, उसके बाद उसने टेलिग्राम कर दिया था टनकपुर, और उपर से आदेश आया, कि बच्चे की बॉड़ी का अंतिम संसकार कर दिया जाए, अब रात गुजारी थी, छोटे से गाउं में, वहाँ से मेरे आदमी अभी तक आये नहीं थे, तो मैंने मुखिया से कहा, कि मेरा टेंट, वो जो स्ट्रीम बह रही है, खुले मैदान में, वहाँ पर लगा दिया जाए, मैंने डिसाइड किया, कि मैं नीचे जाऊंगा, उस जग मेटर, मेल है की फीमेल है, और अगर फीमेल है, तो क्या, इसके साथ बच्चे भी है, अब जिम कॉर्विट बोलते हैं, कि जैसा कि मैं पहले ही, बता चुका हूँ, कि कुमाउं का ये हिस्सा, मेरे लिए अंजाना था, यहां के भुगोल की मुझे जानकारी नहीं थी, तो म आने के लिए, तो वो लड़का, जिसकी मा को टाइगर ने मार दिया था, वो सामने निकल के आया, बोला मैं आपके साथ चलता हूँ, मैं आपको ले कर चलूँगा, उस जगे पर, जहां टाइगर ने मारा है, मेरी मा को, अब जिम कॉर्विट बोलते हैं, कि यहां के लोगो पर इतना भरोसा कैसे कर सकता है, जो कि मुझे जानता भी नहीं, अब जो बच्चा था, उसका नाम था डूंगर सिंग, वो भी साहस और आत्म विश्वास का प्रतिक बन गया था, क्योंकि उसे भरोसा था, कि वो मेरे साथ जाएगा, तो साहब उसे कुछ होने नहीं देंग वो डूंगर सिंग, जो सालों से आदम खोर के साए में, देशत के साए में जिया था, कुछ घंटों पहले ही, उसने अपनी मा के अवशेश देखे थे, जिसे मारा था आदम खोर ने, और उसके बाद भी, उसके अंदर इतना साहस था, कि वो आदम खोर के अलाके में, मुझ लेकिन उसे विश्वास था, कि उसके साथ, जो साहब जा रहे हैं, वो उसकी रक्षा करेंगे, क्योंकि घुराल की कॉल हुई थी, लंगूर की कॉल हुई थी, सब को मालुम था, कि मैनीटर आसपास ही है, और ये बात गौर करने वाली है, कि साहब, यानि कि मैं, उसके ये बिलकुल अजनवी था, पहली मुलाकात हुई थी हमारी, आला कि डूंगर सिंग थोड़ी देर पहले उस इलागे में जा चुका था, लेकिन तब वो गया था, तीस लोगों के साथ, और तीस लोगों के सामने, टाइगर आता नहीं है, यानि कि सुरक्षा की पूरी गैर अब जहां पर हम खड़े थे, वहां से नीचे उतरने का कोई रास्ता नहीं था, तो डूंगर सिंग मुझे वापस गाउं की तरफ ले गया, और वहां से बकरियों के उतरने के रास्ते से हम नीचे चल पड़े, अब जो हम नीचे जा रहे थे जाडियों के बीच से, तो मैं दाएं कान में फुसफुसा के कहना, अभी हम थोड़ा ही आगे चले थे, कि डूंगर सिंग ने पीछे मुण के देखा, और फिर मेरी तरफ देखा, मैंने भी पीछे मुण के देखा, तो उसी रास्ते से पटवारी एक आदमी को लेके आ रहा था, जिसके कंदे पे टंगी एक शॉटगन तब हम थोड़े से खुले अलाके में आगे, जो कुछ गज खुला हुगा था, अब यहां से दो रास्ते जा रहे थे, एक रास्ता जा रहा था, एक रवीन की तरफ और जो दाइने हाथ था रास्ता जा रहा था, पहाडी के छोर की तरफ जा रहा था, अब वो बच्चा ताइगर ने खाया था। मैंने देखा पहाडी के उपर बहुत सारी भीड खड़ी है जहां थोड़ी देर पहले मैं खुद खड़ा था। अब डूंगर सिंग ने अपना एक हाथ इशारे से हाथ उठाया यानि ये इशारा हम लोग के लिए था कि शान्ती बनाए रखो और दूसरा हाथ अपने कान पर लगाया यानि कि वो सुनने की कोशिश कर रहा था कि वो लोग क्या बोल रहे हैं। और जब सुन लिया उसने अपना सर सहमती महलाया फिर डूंगर सिंग ने मुझे बताया कि उसका भाई बोल रहा है कि जहां पे हम लोग खड़े हैं उसके नीचे ही एक ग्राउंड है और वहाँ पर लाल-लाल कुछ नजरा रहा है। अब जो बंजर खेत था यानि कि जिसमें खेती नहीं की जा रही थी उसके नीचे वाले खेत में ही टाइगर लेटा था यानि कि कुछ लाल-लाल नजरा रहा था। अब Jim Corbett ने सोचा कि वो लाल-लाल किसी पेड़ का तना भी हो सकता है, कांकड भी हो सकता है, या फिर यंग सामर भी हो सकता है, जो कि लाल रंके ही नजर आते हैं, ये सब हो सकता है, लेकिन वो टाइगर भी हो सकता है अब जिम कॉर्विट इस मौके को खोना नहीं चाहते थे भले ही वो कितना ही छोटा मौका क्यों नहीं हो तो अपनी बंदूख उनर डूंगर सिंग को पकड़ाई उसके बाद हाथ के इशारे से पटवारी और उसके साथ ही को ले चले पेड़ की तरफ पटवारी के बंदूख धारी की बंदूख को जिम कॉर्विट ने खाली कर दिया वहीं एक जाड़ी में छिपा दिया और उनसे कहा इस पेड़ पर चड़ जाओ चुप चाप बैठे रहना इसी में तुम्हारी जान की सलामती है क्योंकि सामने मुलाकात होने वाली है ताउज देखा है वो खुशी खुशी ऊपर ही ऊपर चड़ते जा रहे थे जब तक कि उन्हें यकीन नहीं हो गया था कि वो टाइगर की पहुँच से दूर है साफ नजर आ रहा था कि जिस उत्साह से वो आदम खोर को मारने के लिए गाउं से निकले थे वो उत्साह हताशा में खायर रहे थे किसी तरह से बचना चाहते थे आदम खोर बाग से अब जो बकरियों के जाने का रास्ता दाहिनी तरफ जाता था वो ऐसे खेत की तरफ जाता था जो कि बंजर था उसमें जही की घास होगी हुई थी अब ये खेट जो की करीब सौ गज लंबा था, करीब दस फीट चोड़ा था उस तरफ जिस तरफ मैं खड़ा था और मेरे सामने वाली तरफ करीब तीस फीट चोड़ा था, और वहाँ जाके ये खेट एक रिज़ पर खतम हो जाता करीब पचास गज की दूरी तक वो खेत एकदम सीधा था उसके बाद थोड़ा कर्व ले ले लेता था बाई दिशा की तरफ अब जब डूंगर सिंग ने मुझे देखते हुए देखा तो उसने बताया कि हम दूसरे तरफ जाएंगे अगर उस खेत पर तो वहाँ से हम उस खेत की तरफ देख पाएंगे जहां कुछ लाल-लाल बैठा हुआ है जो कि उसके भाई ने बताया तो खेत के अंदर की तरफ जितना ज़्यादा हम जा सकते थे जाकर एकदम जुक कर हम बढ़ चले खेत के उस दूसरे केनारे की तरह यहां हम घुटने पर चलने लगे अपने हाथ जमीन पर रखके धीरे धीरे हम सरकने लगे और पहुँच गए उस जगे जहां से हमें नीचे दिखना था हमारे नीचे थी एक छोटी सी वैली वहाँ पर एक खड़ी ढलान थी जिसमें लंबी-लंबी घास लगी थी उसके साइड में बांज के छोटे-छोटे पेड़ लगे हुए थी और उन बांज के छोटे-छोटे पेड़ों के आगे एक रवीन था जिसमें डूंगर सिंग की मा को टाइगर ने खाया था अब वो जो घास की ढलान थी करीब 30 गज चोड़ी थी और उसके नीचे वहाँ पर एक चट्टान की क्लिफ थी अब उसकी नीचाई से अगर हाइट ना पी जाए 80-100 फुर तो पक्का होगी अब जहाँ पर वो ढलान थी उसके नस्दीक में ही सीड़ी दार खेट थे करीब 100 गज लंबे होंगे और 10 गज चोड़े होंगे अब वो खेट एकदम सीधा था और जिस साइट हम खड़े थे उस साइट उसमें घास थी जो की ज्यादा बड़ी नहीं थी दूसरे किनारे पर गुलदाउदी की तरह से पेट थे जिनकी की उचाई चार से पांच फीट थी उनके नीचे का हिस्सा सफेद रंका था तो जो घास का पैश था 10 फीट की दूरी पर वहां से वहां पर दो टाइगर सो रहे थे जो हमारे नस्दीक वाला टाइगर था उसकी पीट हमारी तरफ थी सिर्था उसका पहाड की तरफ दूसरा जो टाइगर था उसका पेट हमारी तरफ था और उसकी पूँच थी पहाड की तरफ दोनों के दोनों गहरी नीन बे सो रहे थे अब जो नस्दीक वाला टाइगर था उस पर गोली चलाना ज्यादा आसान था लेकिन मुझे शक्त था कि जैसे ही बंदुक का धमाका होगा पहले टाइगर को मैं गोली मारूंगा दूसरा टाइगर पहाडी की दूसरी तरफ चला जाएगा अब जिम कॉर्बिट को लगा अगर वो बाद वाले टाइगर को पहले गोली मारते हैं तो इस बात की संभावना है कि दूसरा टाइगर शायद तो पहाडी की तरफ चला जाए शायद हमारी तरफ आ जाए तो मैंने डिसाइड किया कि मैं बाद वाले को पहरे गोली मारूंगा मुझसे उसकी दूरी थी करीब 120 गज एंगल ठीक था कुछ ऐसा नहीं था कि पहाडी के वैसे बंदू की गोली थोड़ी उपर उठ जाए धलान पे गोली मारते वक्त इस बात का मैं ख्याल रखता हूँ अब मैंने अपना एक हाथ जमीन पर रखा कुशन बनाने के लिए उसके उपर रखी राइफल अब मैंने साउधानी पूरवक निशाना लिया जहां मुझे अंदाजे से लग रहा था कि उस टाइगर का दिल होगा यानि के हाथ और बहुत ही साउधानी के साथ धीरे से मैंने बंदूक का ट्रिगर दबा दिया वो टाइगर जरासा भी नहीं इला लेकिन उसके धमाके की वज़े से दूसरा टाइगर उछला और एक छलांग में पांच फीट दूर वाले किनारे पे पहुँच गया जहां पर एक रेन वाटर चैनल थी यहां पर टाइगर रुगा एक बार उसने मिड़ के अपने साथी जिसे कि अभी गोली लगी थी उसकी तरफ देखा मैंने गोली चलाई थोड़ा पीछे हटा और पीशे की तरफ गिरिया रेन वाटर चैनल में नजरों से ओजल हो गया अब जब मैंने दूसरा शॉट मारा उसके बाद मुझे कुछ हलचल सी लगी उन जाडियों के पास में जो की दिखती थी गुलदावदी की तरस से क्योंकि वो जाडियां उची थी उनके नीचे कोई बड़ा जानवर चल रहा था कौन चल रहा था नजर नहीं आ रहा था लेकिन उसके चलने से हलचल हो रही थी अब कोई जानवर दो टाइगर के इतने नज़दीक से चल रहा हो तो वो कोई दूसरा जानवर तो हो नहीं सकता पक्का वो टाइगर ही है मैं टाइगर को तो नहीं देख पा रहा था लेकिन मैं उसकी मूमिंट पे नजर रख पा रहा था क्योंकि जाडियों में हलचल हो रही थी मैं इंतिजार करता रहा कि वो जानवर जाडियों से निकल के बाहर आए। अब उसके बाद जो वो घास वाली धलान थी वहाँ पर अचानक से निकल के आया एक टाइगर है। ईसे मैंने पहले कभी नहीं देखा था। पहले तो गिर गिर गया हिलना बंद हो गया फिर धीरे धीरे ये सरकना श़रू हो गया। और जब सरकना शरू हुआ थीरे धीरे उसकी स्पीड बढ़ती गई। और जो बड़ी सी चट्टान की क्लिफ थी उसके पहले बांज के पेड़ की टहनिया थी उन में जाके ये टाइगर अटक गया मेरे हाथ में राइफल थी उंगली ट्रिगर पर थी लेकिन टाइगर कोई हरकत नहीं कर रहा था अब मैं पटवारी की दरफ मुड़ा जिसकों की मैंने पेड़ पर चड़ा दिया था और जिसने बहुती शांदार नजारा देखा था सारे घटना क्रम का पहाड के ऊपर से डूंगर सिंग जो की चुप चाप ये घटना क्रम देख रहा था अब खुशी से नाच रहा था कितने सालों तक सुनाएगा तो जब मैंने पहले दो टाइगर देखे तो मुझे लगा कि मैन इटर को मेट मिल गया है लेकिन जब तीसरा टाइगर में निकल के आया तो मुझे समझ में आ गया था कि एक टाइगरिस थी और उसके साथ थे दो बड़े कब्स तो दोस्तों तक के लिए ओल दे बेस्ट वन्दे बातरम